तो आज किस वीडियो में मैं जा रहा हूँ बजाज का 23 लीटर का पूलर का अन्बॉक्सिंग करने के लिए तो वीडियो गलास तक जरूर देखे कि कौन सा मॉडल है और कितना अच्छा है इसकी क्वालिटी और क्या क्या मिलता है इसके साथ तो थोड़ा से मिस मत करना और आपको पूरी जानगारी नहीं मिल पाएगे तो इस कूलर में देख सकते हैं नीचे चक्का लगा हुआ नहीं है चार चक्का जो होता है तो लगा हुआ नहीं है और इसके डब्बे में भी नहीं है तो अब यहाँ पर कन्फ्यूज हो जाता है कस्टमर की भाई इसका चक्का आखिर है तो है कहा तो यहाँ पर है चक्का इसको यहाँ से ओपन करना पड़ेगा यहाँ पर उंगली गुस्ताना पड़ेगा तो देख सकते हैं यहाँ पे है चक्का के यहाँ है और इसका मोडल नमर है बजाज फ्रियो न्यू 23 लीटर एर कुलर इसको चलाना कैसे है और यूज कैसे करना है और कितना फायदमंद है आपके लिए और आपके घर के लिए और एक साल का प्रसनल एक्सपिरियंस भी बताऊंगा तो यह फैन का बटन है अभी बंद है यह सबसे हाई यह मेडियम और यह सबसे स्लो तो एक नमर में सबसे स्लो पंखा चलेगा दूसरे नमर पे मेडियम स्पीड में पंखा चलेगा और तीसरे नमर पे सबसे हाई तेज प पंखा घुमना बंद हो जाएगा उसके दूसरा वाला जो बटन है वो है घुमाने के लिए और पानी के लिए तो इसका भी मैं बता देता हूं यहां पे लिखा हुआ है स्विंग एन पंप दोनों के लिए दिया हूआ यह बटन तो इसका भी कोट समझ लिजे तो पहले नमर पे तीर बना हुआ है इसका मतलब यह जो पंखा है यह दाया बाया घुमेगा उसके दूसरे नमर पे जो बटन है इसमें पानी का बूंद का भी निसान बना हुआ है और मतलब मोटर का पानी भी गिरेगा पीछे में और धाया बाया भी पंखा घुमेंगा उसके चुलब यहाँ जो तीसरे नमर पर है यह दो बूंद बना हुआ है तो यहाँ पे सिरिफ पानी गिरेगा टंकी का लेकिन पंखा धाया बयान नहीं घुमेगा अपने जग़ा आप यहां पीछे आना पड़ेगा देख सकते हैं यहां पर चक्का जहां रखा हुआ उसको उपर करना है और यहां पर पानी डालना है उसका पानी चला जाएगा डारेक नीचे अपने पर बाल्टी यह लोटा है अब भाया डालेंगे और इन छेदू से पानी नीचे जाता है यहां पर मोटर का पाइप लगा हुआ उपर पानी फेकता है जब कूलिंग होता है तो फिल्टर होता रहेगा पानी और धिरे-धिरे पानी खतम होता जाएगा यहां नट दिया हुआ है यह वाला नट खोलना पड़ेगा और यह वाला नट आपको खोलना पड़ेगा इस क् अगर आप हर रोज टंकी का पानी बाहर निकलना चाहते हैं और साफ करना चाहते हैं तो सबसे नीचे देख सकते हैं यहां पर रबर का दिया हुआ यहां पर छेदा है तो इस रबर को निकालेंगे तो टंकी का सारा पानी अपने आप बाहर निकल जाएगा इस cooler को मैंने एक season पूरा यूज़ किया एक साल यूज़ किया अभी तक कुछ भी खराब नहीं हुआ है और इसके pump में आपको दो साल का warranty मिलता है अगर कुछ भी खराब होगा तो टेकनी CN आपके घर पे आएगा और free में ठीक करके जाएगा तो आप भी एक बार इस cooler को जरूर खरी दिये और यूज़ करके एक बार personal experience शेर किजिए